नमस्कार, जय हिंद। एक बार फिर से स्वागत है आपका Study Lovers Family में। और जैसे कि पिछले वीडियो में हमने डिस्कस किया था उत्तराखंड की भाषा भाषा में हमने गढ़वाली कुमाऊनी को डिटेल में डिस्कस किया था। वीडियो नहीं देखा है तो ज़रूर देख लीजिएगा। और आज हम उत्तराखंड के संदर्भ में साहित्य के बारे में डिस्कस करेंगे। यहाँ पर गढ़वाली कुमाऊनी साहित्य को डिटेल्स में पढ़ेंगे और प्रमुख साहित्यकार और उनकी रचनाएं भी हम इसमें देखेंगे। बाकी सभी एग्जाम्स के लिए ये आपके लिए इम्पोर्टेंट है। तो शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। हम देखते हैं उत्तराखंड के संदर्भ में साहित्य। साहित्य क्या है? ऐतिहासिक रूप से यह माना जाता है कि उत्तराखंड की भूमि जो है वो वेदों शास्त्रों की रचना यहीं पर हुई है और महाभारत जैसा महाकाव्य लिखा गया था। तो यानी सास अगर साहित्य की दृष्टि से देखें तो उत्तराखंड का पूरे देश में एक विशेष स्थान है और उत्तराखंड का साहित्य विश्व भर में मान्य है। यहाँ के साहित्यकारों ने साहित्य की नई दिशा दी है। सुमित्रा नंदन पंत तथा महादेवी वर्मा ने शांत और प्राकृतिक सौंदर्य के बीच ही साहित्य का सृजन किया। अब सुमित्रा नंदन पंत तो उत्तराखंड के थे और महादेवी वर्मा जो हैं ये यूपी की थी बेसिकली, लेकिन इन्होंने जो रचनाएं की थी, काफ़ी रचनाएं इन्होंने उत्तराखंड के सुरम्य वातावरण में रहकर की थी। तो इसलिए महादेवी वर्मा यहाँ पर इम्पोर्टेंट हो जाता है क्योंकि उत्तराखंड में आकर इन्होंने अपनी रचनाएँ की हैं काफ़ी। उत्तराखंड का साहित्य जो है मुख्यतः दो भागों में बांटा जा सकता है। पहला हो गया कुमाऊनी लोक साहित्य और दूसरा हो गया गढ़वाली लोक साहित्य। और अब हम इनको डिटेल में समझेंगे कि कुमाऊनी लोक साहित्य क्या है, गढ़वाली लोक साहित्य क्या है। तो कुमाऊनी लोक साहित्य की बात अगर करें तो इसे भी पुनः दो भागों में बांटा गया है, एक लिखित साहित्य और मौखिक साहित्य। तो अगर गढ़वाली और कुमाऊनी लोक साहित्य की बात करेंगे तो दो दो टाइप्स में हम इनको पढ़ेंगे, एक लिखित लिखित साहित्य कुमाऊनी का भी और गढ़वाली का भी, फिर मौखिक साहित्य कुमाऊनी का भी और गढ़वाली का भी। तो सबसे पहले बात करते हैं कुमाऊनी का लिखित साहित्य। लिखित साहित्य के बारे में अपनी पत्रिका गुमानी ज्योति में डॉक्टर योगेश चतुर्वेदी, अब यहाँ से एक फैक्ट जरूर ध्यान रखिए, गुमानी ज्योति की पत्रिका है, गुमानी ज्योति पत्रिका है और किसकी है, डॉक्टर योगेश चतुर्वेदी की है। वो लिखते हैं कि लोहाघाट के एक व्यापारी के पास से नौ सौ उन नाइन एटी नाइन नौ सौ नवासी बोल सकते हैं, तो नाइन एटी नाइन में वो कहते हैं कि कुमाऊनी भाषा में लिखित ताम्रपत्र मिला है एक व्यापारी के पास। इससे यह स्पष्ट होता है कि दसवीं सदी में कुमाऊनी एक भाषा के रूप में प्रतिष्ठित थी। तो इससे हमें ये स्पष्ट हो जाता है कि दसवीं सदी में ही कुमाऊनी जो है एक भाषा के रूप में प्रसिद्ध थी। आगे बढ़ते हैं, अल्मोड़ा अखबार और शक्ति समाचार, ये फेमस साप्ताहिक समाचार पत्र थे, साप्ताहिक प्रकाशन थे। इन्होंने कुमाऊनी के विकास में महत्वपूर्ण योगदान दिया। कुमाऊनी में रचनाओं की शुरुआत अठारह सौ ईस्वी के बाद हुई। तो कुमाऊनी में अगर पूछा जाए कि रचनाओं की शुरुआत कब हुई तो अठारह सौ ईस्वी के बाद से हुई। और विशेष योगदान जो है अल्मोड़ा अखबार और शक्ति समाचार पत्र का है। कुमाऊनी के विकास में महत्वपूर्ण योगदान ये दोनों समाचार पत्र देते हैं।
आगे बढ़ते हैं, अब इसके देख लेते हैं यहाँ पर गुमानी पंत। हम आगे इनको डिटेल में पढ़ेंगे, इनकी रचनाओं को देखेंगे जो फेमस एक तरह से साहित्यकार रहे हैं उत्तराखंड के। गुमानी पंत हो गए, कृष्ण पांडे हो गए, चिंतामणि जोशी, गंगादत्त उप्रेती, शिवदत्त सती, लीलादत्त लीलाधर जोशी इस काल के प्रमुख साहित्यकार हैं कुमाऊनी के। आगे देखते हैं कुमाऊनी भाषा के दिंगास अभिलेख, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट है। दिंगास अभिलेख जो कि पिथौरागढ़ में स्थित है को प्रथम तिथि युक्त लेख मानते हैं। अगर पूछा जाए कि कुमाऊनी भाषा का प्रथम तिथि युक्त लेख कौन सा है तो दिंगास अभिलेख है। कहाँ स्थित है? पिथौरागढ़ में स्थित है। आगे देखिए मौखिक साहित्य। अब हम मौखिक साहित्य पढ़ेंगे कुमाऊनी भाषा का। लोकगीत, लोक कथाएँ तथा गाथा, लोक गाथाएँ जो होती हैं साहित्य मौखिक साहित्य के अंतर्गत ये आते हैं। इसमें यहाँ के लोकगीतों को तर्क प्रधान गीत, नृत्य प्रधान गीत, अनुभूति प्रधान गीत, ऋतु गीत एवं कृषि गीत में बांटा गया है। तो अलग अलग टाइप के गीत यहाँ पर हैं, जैसे तर्क प्रधान गीत हो गया, नृत्य प्रधान गीत हो गया, अनुभूति प्रधान गीत हो गया, ऋतु गीत और कृषि गीत में यहाँ के गीतों को बांटा गया है। करते हैं पारंपरिक, पौराणिक, धार्मिक वीर गाथाएं आदि मौखिक रूप से पीढ़ी दर पीढ़ी हस्तांतरित होती हैं। जो पौराणिक गाथाएं हों या धार्मिक गाथाएं हों या फिर वीर गाथाएं जो होती हैं वो पीढ़ी दर पीढ़ी हस्तांतरित होती रहती हैं और पौराणिक गाथाओं को यहाँ पर जागर कहा जाता है। आगे देखिए ग्वल हो गया, गद्यनाथ, मासण, एड़ी, सैम, नंदा देवी आदि अनुष्ठान तथा तंत्र मंत्र के समय गाए जाते हैं। तो ये ऐसे गीत हैं एक तरह से जो अनुष्ठान, अगर धार्मिक अनुष्ठान या फिर तंत्र मंत्र के समय इन गीतों को गाया जाता है। पहेलियों को कुमाऊनी में आण कहा जाता है तथा इस लोक साहित्य में पहेलियों, मुहावरों एवं लोकोक्तियों का बहुत प्रयोग किया जाता है। तो पहेलियों को आण कहा जाता है और पहेलियाँ, मुहावरे और लोकोक्तियों का कुमाऊनी लोक साहित्य में काफ़ी प्रयोग किया जाता है। अब आती है बात गढ़वाली साहित्य की। गढ़वाली साहित्य को भी मुख्यतः दो भागों में बांटा गया है, जैसे कि शुरू में बताया था, लिखित साहित्य और मौखिक साहित्य। दोनों को डिटेल में समझते हैं। लिखित साहित्य की अगर बात की जाए तो साहित्य गढ़वाली साहित्य के काल का आरंभ उन्नीस सौ पाँच में माना जाता है, जो कि गढ़वाली पत्र से शुरू होता है और इसका प्रकाशन अगर पूछा जाए तो ये टिहरी से होता है। इसमें अनेक रचनाकारों जैसे सत्यशरण हो गया, आत्माराम गैरोला हो गया आदि की अनेक रचनाएं छापी गई हैं। सत्यनाथ रतूड़ी की कविता उठो गढ़वालियों को काफ़ी प्रसिद्धि मिली है। तो ये फैक्ट्स आपको ध्यान रखने हैं गढ़वाली साहित्य के बारे में। अब वैसे तो सन सत्रह सौ पचास ईस्वी में गढ़वाली भाषा में लिखित साहित्य का आरंभ माना जाता है, किंतु सुदर्शन शाह द्वारा सन अठारह सौ पंद्रह में लिखित गोरखवाणी से ही लिखित साहित्य का आरंभ माना जाता है। तो लिखित साहित्य का अगर आरंभ बताया जाए तो अठारह सौ पंद्रह में जो गोरखवाणी सुदर्शन शाह यहाँ के राजा ने लिखी थी, तो वहाँ से माना जाता है। इसके अलावा गढ़वाल जन जन साहित्य परिषद की स्थापना गोपेश्वर कोठियालय तथा घनश्याम रतूड़ी आदि के प्रयासों से हुई है। तो ये लिखित साहित्य की बात हो गई। अब हम बात करते हैं मौखिक साहित्य की। तो मौखिक साहित्य में जैसे कि कुमाऊनी साहित्य में कहा लोकगीत, लोक गाथाएँ और लोक कथाएँ आती हैं। तो लोकगीतों में धार्मिक, सांस्कारिक, मांगलिक, ऋतु, देशभक्तिपूर्ण और मनोरंजनात्मक गीत शामिल होते हैं। लोक गाथाओं को दो भागों में विभक्त किया जाता है गढ़वाली साहित्य के अंतर्गत। एक तो ऐतिहासिक अगर लोक गाथाएँ हैं उन्हें पवाड़े कहा जाता है और पौराणिक लोक गाथाओं को जागर कहा जाता है। तो दोनों आपको ध्यान रखना है, पौराणिक लोक गाथाएँ जागर कहलाती हैं और अगर ऐतिहासिक लोक गाथाएँ हैं तो उन्हें पवाड़े कहा जाता है। लोक साहित्य में जैसे तीलू रौतेली हो गया, उदी हो गया, सूरज कौल, जगदेव पंवार, कालू भंडारी आदि यहाँ के प्रमुख वीरतापूर्ण गाथाएं हैं। यानी ये जो वीर पुरुष या महिलाएं रही हैं उत्तराखंड की, गढ़वाल रीजन की, तो उन पर जो गीत गाए गए हैं तो ये प्रमुख वीरतापूर्ण गाथाएं हैं। इनकी इनकी गाथाएं जो हैं गीतों के माध्यम से गाई गई हैं, चाहे वो कालू भंडारी हो या फिर जगदेव पंवार हो, तीलू रौतेली हो। इसके अलावा जस्सी, राजुला, मालूशाही, जीतू बगडवाल आदि प्रमुख प्रेम लोक गाथाएं हैं। तो राजुला पूछा जा सकता है यहाँ से क्वेश्चन कि मालूशाही जो है किस तरह की लोक लोक कथा है, तो वो क्या है, प्रेम लोक कथाएं हैं। जीतू बगडवाल भी प्रेम लोक कथाएं हैं, तो ये आपको ध्यान रखने हैं। अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पर थोड़ा सा क्विक रिवीजन हम इसका देख लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए, अगर हम देखें यहाँ पर तो यहाँ पर देखिए उत्तराखंड के साहित्य को हमने पढ़ा कि बांटा गया है कुमाऊनी और गढ़वाली में, दोनों के दो दो टाइप हैं, लिखित और मौखिक। और इसके अलावा अगर बात की जाए यहाँ पर तो कुमाऊनी साहित्य का अगर लिखित साहित्य हम देखें तो यहाँ पर देख सकते हैं अल्मोड़ा अखबार, शक्ति समाचार पत्र, जैसे कि हमने डिस्कस किए थे, ये इसके प्रमुख साहित्यकार हो गए गुमानी पंत, कृष्ण पांडे, लीलाधर जगूड़ी। मौखिक में लोकगीत, लोक कथाएँ, लोक गाथाएँ आ जाती हैं। पहेलियों को आण या ऐण कहा जाता है। पौराणिक लोक कथाएँ जागर कहलाती हैं। ऐसे ही अगर बात की जाए गढ़वाली लोक साहित्य की तो यहाँ पर लिखित की उन्नीस सौ पाँच में गढ़वाली पत्र से शुरू सत्यशरण, आत्माराम गैरोला जैसों की रचनाएँ इसमें शामिल हैं। मौखिक जो है वो लोकगीत और लोक कथाएँ मौखिक के अंतर्गत आती हैं। लोक कथाएं मानवीय भावनाओं से जुड़ी होती हैं। तो ये हमने क्विक रिवीजन देखा। अब हम बात करेंगे उत्तराखंड के प्रमुख साहित्यकार और उनकी रचनाओं की। प्रमुख साहित्यकार और उनकी कृतियां देखेंगे, क्या क्या उनकी फेमस कृतियां हैं। सबसे पहले बात करते हैं सुमित्रा नंदन पंत की। तो पहली बात तो ये ध्यान रखने हैं, सुमित्रा नंदन पंत बहुत प्रसिद्ध व्यक्तित्व थे उत्तराखंड के और नाइनटीन सिक्सटी वन में इन्हें पद्म भूषण मिला और उन्नीस सौ अड़सठ में ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला। और आपके लिए प्रश्न आज का ये है कि ज्ञानपीठ पुरस्कार इनको नाइनटीन सिक्सटी एट में किस रचना के लिए दिया गया था, ये आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर टाइप करिए।
आगे देखिए, इन्होंने हिंदी छायावादी काव्य की महान कृतियाँ लिखी हैं, ये आपको पता ही है। इनकी प्रमुख कृतियाँ यहाँ पर देख लीजिए, गुंजन हो गया, युगवाणी हो गया, चिदम्बरा हो गया, पतझर हो गया, शिल्पी, पल्लव, वीणा, ग्रंथि ज्योत्सना, स्वर्णधूलि, उत्तरा, अंतिमा, कला और बूढ़ा चांद, पौ फटने से पहले आदि। तो ये बहुत फेमस रचनाएं हैं इनकी, सुमित्रा नंदन पंत जी की। और आपके लिए क्वेश्चन मैंने दिया है कि नाइनटीन सिक्सटी एट में ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था, कौन सी रचना के लिए मिला था, इन्हीं में से कोई एक रचना भी है। अगला जो है प्रमुख साहित्यकार में शिवानी हैं, गौरा पंत इनका नाम है वैसे, और इन हिंदी की शीर्षस्थ कथाकार मानी जाती हैं, प्रमुख उपन्यासकार मानी जाती हैं और इन्हें पद्मश्री के साथ साथ अन्य भी पुरस्कारों से नवाजा गया है। इनकी अगर रचनाएं देखें तो दो भागों में हम देख सकते हैं। एक साइड इनके उपन्यास देख सकते हैं, पूतों वाली एक इनका फेमस उपन्यास है, कैंजा हो गया, शमशान चंपा हो गया, रति बिलाप हो गया, चौदह फेरे हो गए, सुरगम्मा, विषकन्या, स्वयं सिद्धा आदि, ये इनके प्रमुख उपन्यास हो गए। दूसरे पार्ट में इनके कहानी संग्रह देख लेते हैं। पुष्पहार एक कहानी संग्रह है, लाल हवेली, मेरी प्रिय कहानियाँ, तो ये इनके प्रमुख कहानी संग्रह हो गए। अब मंगलेश डबराल की प्रमुख कृतियाँ हम यहाँ पर देखते हैं तो ये बहुत फेमस पहाड़ पर लालटेन, बार बार पूछा जाता है क्वेश्चन, लेखक की रोटी, आवाज़ भी एक जगह हम जो देखते हैं, तो ये मंगलेश डबराल की प्रमुख कृतियाँ हो गई। इसके अलावा अब बात करते हैं हम चंद्र कुंवर बर्तवाल के बारे में। इन्होंने स्वतंत्रता आंदोलन में भाग लिया था। ये व्यक्तित्व एवं कृतित्व दोनों की दृष्टि से उच्च कोटि के रचनाकार थे। प्रमुख कृतियां इनकी देख लेते हैं, मेघ हो गया, नंदिनी हो गया, कंकड़ पत्थर हो गया, सुंदर असुंदर हो गया, प्रणयिनी हो गया और परम ज्योति हो गया। तो चंद्र कुमार बर्तवाल की रचनाएं ये हो गई। आप लोगों को अगर इस वीडियो का पी डी एफ चाहिए होगा तो वो आपको टेलीग्राम पे मिल जाता है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, ज्वाइन कर लीजिए और वहाँ पर आप पी डी एफ डाउनलोड कर सकते हैं। हिमांशु जोशी की कृतियाँ देखते हैं, तुम्हारे लिए, कगार की आग, छाया मत छूना, चीड़ के बन, नील नदी का वृक्ष और तीन तारे, ये हो गए हिमांशु जोशी की प्रमुख कृतियाँ। अब बात करते हैं इलाचंद्र जोशी, इनसे काफ़ी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। घृणामयी हो गया, सन्यासी हो गया, जहाज का पंछी काफ़ी बार पूछा गया है, इंपॉर्टेंट है जहाज का पंछी, रोमांटिक छाया और मुक्तिपथ आदि, ये किसके हो गए, इलाचंद्र जोशी की रचनाएं हो गई। गुमान गुमानी पंत की अगर बात करें तो गुमानी पंत जो है बहुत विद्वान व्यक्ति थे उत्तराखंड के। इन्हें कुमाऊनी हो गया, संस्कृत हो गया, हिंदी हो गया और नेपाली भाषा सभी का ज्ञान था और इन्होंने सभी में रचनाएं भी लिखी हैं। इनके प्रमुख ग्रंथ देखते हैं, शतोपदेश हो गया, कृष्णाष्टक हो गया, नीति शतक, गंगा शतक, चित्रपद्यावली, रामाष्टक और राम महिमा आदि इनके प्रमुख ग्रंथ हैं गुमानी पंत के। आगे देखिए विद्यासागर नौटियाल, इनकी जो प्रमुख रचनाएं हैं उलझे रिश्ते, टिहरी की कहानियाँ, भीम अकेला, सोना उत्तर बायां है, भीम अकेला, सोना उत्तर बायां है, सूरज सबका है, गाए जा।
अब अगली बात करते हैं हम गिरीश तिवारी गिरदा की। ये बहुत फेमस हैं गिरदा, ये प्रमुख एक तरह से कवि थे। ये अड़तीस वर्षों से जन आंदोलनों को जीवंत रखने वाले जन कवि गिरदा को गढ़वाल कुमाऊं की भौगोलिक सीमाएं कभी बांध नहीं पाई। गिरदा ने लोकनायक झुसिया दमाई पर भी महत्वपूर्ण शोध प्रबंध लिखा है। तो ये बात की हमने गिरीश तिवारी गिरदा की। और अंत में बात करेंगे सबसे फेमस, काफ़ी फेमस है शैलेश मटियानी। तो शैलेश मटियानी ये आधुनिक हिंदी साहित्य के प्रसिद्ध साहित्यकार, कहानीकार एवं गद्यकार थे और इन्होंने जो है बोरीबली से बोरी बंदर तक और मुठभेड़, ये दो इनके फेमस उपन्यास हैं। और चील अर्धांगिनी जैसी कहानियों के साथ अनेक निबंध तथा प्रेरणादायक संस्मरण भी लिखे हैं। तो ये हमने बात करी उत्तराखंड के प्रमुख साहित्यकार और उनकी प्रमुख रचनाओं की। तो I hope आप लोगों को यह क्लास पसंद आई होगी। पसंद आता है तो लाइक शेयर ज़रूर करें। पी डी एफ चाहिए तो टेलीग्राम पे आइए, टेलीग्राम से आपको पी डी एफ मिल जाएगा। और वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। Thanks a lot for listening. मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।